नमस्कार दोस्तों, मैं राजकुमार thenua आज आपको बताऊंगा Polynomials हैंडलिंग के बारे में, जैसा कि हम पिछले लेक्चर में देख चुके हैं। आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे अगर Polynomials हमारे पास दिए हुए हैं, उनका आपको addition करना है, subtraction करना है, multiplication करना है, तो किस तरीके से कर सकते हैं, और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर आप Partial Fraction करना चाह रहे हैं तो किस तरीके से कर पाएंगे, या फिर आपको कुछ इक्वेशंस दी हुई हैं तो आप उन्हें सॉल्व कैसे कर पाएंगे, ये आज हम देखेंगे। तो MATLAB can perform the addition subtraction of two polynomials represented by p and q only if the two MATLAB vectors p and q have the same number of elements. तो ये आपको याद रखना होगा, जब आपको addition या subtraction करना है तो जो p और q दो जो वेक्टर होंगे वो सेम लेंथ के होने चाहिए। तो सिंपल जैसे हमें एक पॉलिनोमियल दिया हुआ है p x is equal to three x to the power four plus two x to the power three plus x minus one and q x is equal to five x cube minus two x square plus six. ये दो हमें Polynomials दिए हुए हैं। आप चाह रहे हैं इन दो पॉलिनोमियल को ऐड करना, तो सबसे पहले क्या करना होगा, आपको इन्हें एंटर करना होगा। तो MATLAB के अंदर आप इसे एंटर करना जानते हैं, आपने P को एंटर करा लिया और Q को एंटर करा लिया, करा सकते हैं। देन सिंपली आपको लिखना है sum is equal to P plus Q। तो ये सम की जगह आप कुछ भी लिख सकते हैं, अपना कोई भी वेरिएबल लिख सकते हैं। तो बेसिकली प्लस का साइन जो मैं लगा रहा हूँ उससे इन दोनों का सम हो रहा है। तो ये पर्टिकुलर प्लस है वो प्रोड्यूस कर रहा है P x plus Q x. तो फाइनली जो आंसर आ जाएगा ये आ जाएगा। तो आप इसे चाहें तो अब अपने हिसाब से इसे समझ सकते हैं कि बेसिकली ये क्या हो गया, ये थ्री एक्स टू the four हो जाएगा प्लस सेवन एक्स क्यू हो जाएगा माइनस टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा प्लस एक्स हो जाएगा और प्लस फाइव। तो इन दोनों का सम आ गया ना। तो सिंपली ऐसे कर सकते हैं MATLAB में, क्लियर है। उसी तरीके से अगर आपको subtraction करना होता तो यहाँ माइनस लगाए थे तो subtraction हो जाता, ठीक है। देन multiplication, अगर आपको multiplication करना है तो उसके लिए फंक्शन होता है सी ओ एन वी। कौन जो फंक्शन है basically that is for multiplication. तो सी ओ एन वी और जो आपको दो पॉलिनोमियल मिले बेसिकली उन्हें पास करा देना है as a row vector p comma q। तो फॉर एग्जांपल देख लीजिए, पी एक्स हमें दिया हुआ है थ्री एक्स प्लस टू और क्यू एक्स दिया है टू एक्स प्लस फोर। तो सबसे पहले आपने पी को एंटर कराया, फिर क्यू को एंटर कराया, उसके बाद आपने प्रोडक्ट में ये वेरिएबल आप कुछ भी मान सकते हैं, is equal to mainly function ही है C O N V, C O N V P comma Q. तो इससे आपको P x into Q x मिल जाएगा, देख लीजिए। तो जब आप अगर इसे करेंगे, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो आप पाएंगे six x square plus sixteen x plus eight, ये आएगा, ठीक है, कर सकते हैं। तो देखिए कितनी आसानी से multiplication भी हो पा रहा है। उसके बाद अगर आपको Partial Fraction करना है तो देखते हैं Partial Fraction के लिए बेसिकली जो फंक्शन है दैट इज रेजिड्यू। आपको ये फंक्शंस याद रखने हैं, बाद में जब आप MATLAB में आप यूज करेंगे तो ये फंक्शन याद होना चाहिए। आपको फंक्शन याद है तो आप वो काम कर सकते हैं। उस फंक्शन का सिंटेक्स भी आप आसानी से देख सकते हैं, जस्ट आपको फंक्शन का थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए, तो वो हम हेल्प में जाके देख सकते हैं। तो let h x be a rational function of the form h x is equal to p x upon q x. P numerator में और क्यू डिनोमिनेटर में। तो जो Partial Fraction आपको करना है तो सिंपली आप लिख सकते हैं r comma p comma k Is equal to, इसका मतलब ये है कि ये पर्टिकुलर फंक्शन है ये तीन आंसर देगा, एक आंसर आर में जाएगा, एक पी में जाएगा, एक के में जाएगा। जब आप फंक्शन क्रिएशन सीखेंगे तो वहाँ पर ये चीज़ें आपको समझ में आएंगी कि बेसिकली इन तीन वैल्यू यहाँ लिखती हैं या एक वैल्यू लिखते हैं उसका मतलब क्या है, ठीक है। तो is equal to residue P comma Q, where R is, यहाँ पर जो आर है उसमें क्या आता है, उसमें बेसिकली Partial Fraction कोफिशिएंट्स आते हैं। जो Partial Fraction हम करते हैं, जैसे Partial Fraction करने के बाद ए अपॉन आपने एक्स किया प्लस बी अपॉन समथिंग किया, इस तरह ए बी सी उसकी वैल्यूज होती हैं, वही वैल्यू आएंगे इस आर के अंदर। और पी के अंदर आते हैं रूट्स ऑफ क्यू, क्यू के रूट्स आएंगे जिन्हें हम पोल्स भी कह सकते हैं सिंपली, जो डिनोमिनेटर है उसके रूट्स आ रहे हैं दैट आर पोल्स। तो पी के अंदर पोल्स होंगे और के है वो कांस्टेंट होगा, गेन जो स्टैंड अलोन टर्म जो आता है वो होगा, ठीक है ना। तो एग्जाम्पल के लिए हमने मान लिया पी एक्स दिया हुआ है nine x cube plus eight x square plus seven x plus six और क्यू एक्स दिया हुआ है five x cube plus four x square plus three x plus two. तो इन दो का हमें Partial Fraction करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, पी को आपको एंटर कराना होगा, फिर क्यू को एंटर कराना होगा और फिर आपको लिखना होगा R comma P comma K residue P comma Q. जैसे ही आप ये लिखेंगे और उसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो आपको ये तीन आंसर्स मिल जाएंगे। तो आर आपके रूट्स आ गए, पी है पोल्स आ गए और के जो गेन है वो आ गया कांस्टेंट। तो आप ये करके देख सकते हैं, MATLAB में करके देखिएगा, आ गए होंगे। तो बेसिकली इसका मतलब क्या है, इसे आप इस तरह से समझ सकते हैं कि पी अपॉन क्यू ये था जिसका हमें Partial Fraction करना था। तो यहाँ पर जो कॉन्स्टेंट्स आ रहे हैं, जो A B C basically values आ रही हैं, तो देखिए पहला वाला जो होगा उसके लिए ये वैल्यू हो गई आर अपॉन, नीचे आप देखें पोल्स हैं, पोल वन पहले इसके नीचे आ जाएगा पोल वन, फिर दूसरा पोल इसके नीचे आ गया, तीसरा पोल इसके नीचे आ गया, कांस्टेंट तो यहाँ पे आई। तो जो Partial Fraction बेसिकली कोफिशिएंट आ रहे हैं और पोल्स आ रहे हैं, इन्हें आप इस तरीके से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। क्लियर है। उसके बाद अब आप मान लीजिए कि आप कोई सिंबॉलिक फंक्शन का यूज करना चाह रहे हैं, सिंबॉलिक फंक्शन का यूज करके और आप किसी पर्टिकुलर इक्वेशन को सॉल्व करना चाह रहे हैं, तो किस तरीके से करेंगे। तो फॉर एग्जाम्पल हमने ले लिया है x square is equal to nine है। अब आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो उसे किस तरीके से करेंगे। और ये दूसरा प्रॉब्लम एक है, इसमें ये हमने तीन इक्वेशंस दी हुई हैं, तो यहाँ पर एक्स वाई जेड की वैल्यू आपको निकालनी है, तो उसे आप कैसे करेंगे, तो उसे देख लेते हैं। सबसे पहले एंटर कैसे करेंगे, पहला वाला आपको सपोज आपने मान लिया उसे इक्वेशन कोई y one is equal to, आपने सिंबल फंक्शन यूज किया एस वाई एम, सिंबॉलिक के लिए ये होता है एस वाई एम, और अंदर आपने वो इक्वेशन लिख दिया। अब x square is equal to nine था, इसे मैं एक्स स्क्वायर माइनस नाइन लिखूंगा, ठीक है ना, जीरो के बाद जो है उसे हम इधर ले आए तो एक्स स्क्वायर माइनस नाइन ये हो जाएगा। अब आप इस पर्टिकुलर इक्वेशन को सॉल्व करना चाह रहे हैं तो उसके लिए आपको लिखना होगा solve y one, y one में स्टोर किया आपने तो आपको एक्स की वैल्यू आ जाएंगी, दो वैल्यू आएंगे थ्री और माइनस थ्री। ऐसे ही आपने वाई टू को एंटर करा दिया, वाई थ्री को करा दिया, वाई फोर को करा दिया। फिर आप सॉल्व करते हैं एक्स वाई जेड, क्योंकि अब तीन वैल्यू आने वाली हैं, और फिर लिखा आपने solve y two comma y three comma y four, तो आपको एक्स वाई जेड की वैल्यू मिल जाएंगी। तो इसे करके देख लेते हैं। तो देखिए मैंने लिखा y one is equal to S Y M symbol और x square minus nine. देखिए एंटर हो गया। थोड़ा अच्छा भी लगता है MATLAB में ऐसे कैसे आ जाता है, क्योंकि एक्स अब सिंबल की तरह बेसिकली डिफाइन हो गया, तो एक्स को ये एक्स ही मानेगा। अब आपने लिखा x is equal to solve y one, y one में स्टोर किया आपने तो वाई वन का दिया, तो देखिए क्लियर है। उसके बाद हमने एंटर कर लिया y two is equal to S Y M symbol x minus zero point five into y plus one point five into z minus five y three is equal to symbol six into x plus four into y minus two into z minus ten और y four x minus y minus z plus one. अब आपको लिखना होगा x comma y comma z, तीनों की वैल्यू आपको चाहिए, इज इक्वल टू फंक्शन है solve S O L V E, then y two comma y three comma y four. आ गई वैल्यू एक्स वाई जेड की वैल्यू आ गई। तो आगे बहुत ज़्यादा पॉइंट में आ रहा है तो आपको फॉर्मेट करना आता है कि आप इसे शॉर्ट फॉर्मेट में कैसे कर सकते हैं। क्लियर है? तो आई थिंक आप कर सकते हैं, सॉल्व फंक्शन प्रॉपरली काम कर रहा है तो आप आसानी से Polynomials को सॉल्व कर सकते हैं। तो आई थिंक आप आसानी से पॉलिनोमियल का addition, subtraction और उनका Partial Fraction करना और पॉलिनोमियल अगर equations आपको कुछ दी हुई हैं उन्हें सॉल्व करना आसानी से कर पाएंगे। तो आई थिंक ये आपको समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप मेरे को मेल कर सकते हैं on my mail ID matlabbyrt. I think आपने इस लेक्चर को एंजॉय किया होगा। अगर ये आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें और शेयर करें। Thank you.